Friends, मेरा पहला वीडियो में काफ़ी सारा क्वेश्चन आया था कि ये skmei का 1251 watch में AM PM कैसा सिलेक्ट करें और 24 आवर ऑप्शन कैसा करें। तो मैं आज आपको सिंपल बता देता हूँ। ये देखिए, ये आपका जब नॉर्मल टाइम मोड में रहेगा वॉच, तो आप ये जो राइट साइड का डाउन बटन है उसको प्रेस करके होल्ड कर दीजिए। अभी देखिए सेकंड ब्लिंक हो रहा है। तो आप एक बार ये लेफ़्ट साइड का नीचे का की प्रेस करने से ये देखिए, जब आपका आवर ब्लिंक होता होगा, ध्यान से देखिएगा, ये राइट साइड का ऊपर का बटन प्रेस करते जाइए, ये देखिए चेंज हो रहा है टाइम आपका। लेफ़्ट साइड में ध्यान दीजिएगा PM लिखा हुआ है, कैसे मैं उसको निकाल हटाता हूँ इधर से। देखिए 10 हो गया, 11, 12, देखिए अब आपका PM निकल गया। इसका मतलब आप आपका ये घड़ी AM टाइम में है, AM mode में है। AM टाइम बोले तो रात को 12 बजे जो शुरू होता है वो टाइम है। अभी आपको ये फिर नेक्स्ट जब तक आप 12 बजे तक जाओगे, देखिए चेंज हो रहा है, जब 12 पहुंच जाओगे इधर PM आ गया, देखिए ये देखिए PM आ गया, मतलब फिर ये PM में आ गया। तो ये बहुत सिंपल है, कुछ मतलब इतना डिफ़िकल्टी नहीं है। इसको PM आप रखना चाहते हो या AM रखना चाहते हो, AM हो गया। अभी आपको जो मर्जी है रख के ये, ये राइट साइड का नीचे का बटन एक बार प्रेस कर दीजिए, ये हो गया AM। अभी इसको 24 आवर ऑप्शन में कैसा लेके जाएंगे, ये देखिए अभी कुछ 24 आवर कुछ भी नहीं है, इधर कुछ भी दिख नहीं रहा है। तो ये जो राइट साइड का ऊपर का की है ये एक बार प्रेस कर दीजिए, ये देखिए मेरा अभी 24 आवर ऑप्शन आ गया और इधर 12 0 हो गया, मतलब ये आपका 24 आवर ऑप्शन में आ जाएगा। मतलब आपको 12 से फिर 13 दिखाएगा, फिर 14 24 के बाद ही चेंज होगा, ये एक में आएगा। फिर इसको 24 आवर से 12 में कैसा जाना है, राइट साइड का ऊपर का प्रेस कर दीजिए, बस हो गया। बहुत सिंपल है। Thank you दोस्तों। और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे का कमेंट सेक्शन में <clears throat> बता दीजिएगा। हमें हमारा वीडियो लाइक कीजिएगा, हमें subscribe कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपका फ्रेंड लोगों को भी हमारा इन्फॉर्मेशन मिले। और हमारा वेबसाइट है W W W dot S K M I watch dot in. हम 100% ओरिजिनल वॉच ही बेचते हैं, तो आप उधर से परचेज़ कर सकते हो। Thank you so much.